तो आज मैं आपको बताऊंगा कि उत्कर्ष मोबाइल बैंकिंग जो एप्लीकेशन है उसमें आप घर बैठे registration कैसे कर सकते हैं, उसमें आप user ID और password कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है, एक भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। मैं आपको घर बैठे ही लाइव ही आपको बताऊंगा कि ऑनलाइन मोबाइल बैंकिंग कैसे कर सकते हैं Utkarsh small finance bank application में। इससे पहले आप हमारे चैनल पर दोस्तों नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Utkarsh Small Finance Bank में सेल्फ registration करने के लिए आपको प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। उस पर लिखेंगे Utkarsh Small Finance Bank, तो वहाँ पे आपको ये एप्लीकेशन मिल जाता है। प्ले स्टोर से Utkarsh small finance bank application download कर लेना है। उसके बाद ओपन करना है। तो ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा जिसमें आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन दिख रहा है, ऊपर में user ID और password login करने के लिए बोल रहा है, लेकिन आपको password और user ID अभी बनाना ही है। तो आपको सेल्फ registration नीचे दिख रहा होगा आपको, तो यहाँ सेल्फ registration पे आपको क्लिक कर देना है। सेल्फ registration पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो registration for online banking registration करने के लिए आपको तीन ऑप्शन दिया जाता है, अकाउंट नंबर के द्वारा, कस्टमर आईडी के द्वारा और एटीएम कार्ड के द्वारा, जिसे आप डेबिट कार्ड कहते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ कस्टमर आईडी से करने वाला हूँ registration। आपके पास जो हो वो आप कर लीजिएगा। अकाउंट नंबर हो तो अकाउंट नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। तो कस्टमर आईडी के द्वारा करने हैं तो कस्टमर आईडी पे क्लिक कर देना है। कस्टमर आईडी में आपको कस्टमर आईडी जो भी है वो डाल दीजिएगा। उसके बाद नीचे में अकाउंट पे जो आपका डेट ऑफ बर्थ दिया गया है वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे नीचे में डाल देना है। उसके बाद आपको दोनों चीज़ डालने के बाद सबमिट दिख रहा होगा, सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से आप registration के लिए अप्लाई कर सकते हैं और registration हो जाएगा इस तरह से। तो मैं अपना सब कुछ डाल लेता हूं और यहाँ पे मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूं। जैसे कि कस्टमर आईडी हो गया और डेट ऑफ बर्थ हो गया। आपके पास एटीएम कार्ड है तो वो भी डाल सकते हैं और अकाउंट नंबर है तो वो भी आप वहाँ पे डाल सकते हैं। तो ये भी बता दिया हूँ कि तीन ऑप्शन दिया जाता है registration करने के लिए। अब आपको यहाँ से सबमिट पे मैं क्लिक करके अगला प्रोसेस आपको बताता हूँ, password और user ID कैसे जनरेट करना है। तो यहाँ सेंड एसएमएस पे आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से वेरीफाई ऐप में रजिस्टर सिम जो होता है, जो सिम आपके बैंक में रजिस्टर है उस सिम से आपको इस तरह से एसएमएस पे क्लिक करके एसएमएस सेंड कर देना है इस तरह से। तो ये आपका वेरीफाई हो जाएगा सिम। तो उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा जिसमें आपको password और user ID save करने के लिए बोलेगा, यानी कि बनाने के लिए बोलेगा। तो यूज़र नेम में आप अपना यूज़र नेम जो भी रखना चाहते हैं वो रख लीजिएगा और password कंफर्म password डाल के नीचे में ये जो आपको यहाँ इमेज दिख रहा होगा इस इमेज को यहाँ पे सेलेक्ट कर, कर लेना है और यहाँ पे उसका नाम लिख देना है। जैसे मुझे बॉल पसंद है तो बॉल पे क्लिक करके नीचे में बॉल लिख देना है और सबमिट पे इस तरह से क्लिक कर देना है। तो जो इमेज आप सेलेक्ट करते हैं उसी का नाम लिख के और सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं अपना आपको बता देता हूँ यूज़र नेम और password और कंफर्म password डाल के। तो यहाँ पे आपको यूज़र नेम में यूनिक सा यूज़र नेम डालिएगा उसके बाद आपको पासवर्ड में भी आठ अंकों का पासवर्ड जिसमें कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और अक्षर भी होना चाहिए और एक दो नंबर का न्यूमेरिकल नंबर भी होना चाहिए और हैशटैग इस तरह से आप डाल के कंफर्म पासवर्ड करके और सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं ये सब डाल लेता हूँ और आपको बता दिया हूँ कैसे डालना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो पासवर्ड बनाने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से एंड इट्स डन हो जाएगा। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है डन पे। उसके बाद आपको लॉगिन के लिए पूछेगा तो आपको यहाँ यूज़र नेम और पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में यहाँ बायोमेट्रिक भी है और एम पिन भी है। तो आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड पे क्लिक करके आपको पासवर्ड और यूज़र नेम से लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और देखिए आपके सामने यूज़र नेम का ऑप्शन आ गया। जो भी आपने यूज़र नेम बनाया है वो और यहाँ जो पासवर्ड बनाया है वो डाल के आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है। इस तरह से आप उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक में आप एप्लीकेशन में साइन अप कर सकते हैं और इस तरह से रजिस्ट्रेशन करके यूज़र नेम और पासवर्ड बना सकते हैं घर बैठे। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपके नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है, छः अंकों का ओटीपी। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे तो आपके इसके एप्लीकेशन में
हंड्रेड परसेंट लॉगिन हो जाएंगे। तो देखिए मैं सबमिट पे क्लिक कर दिया हूँ। इस तरह से अब एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, जिसमें मुझे बता देगा आपके बैंक में बैलेंस कितना है। आप यहाँ से पैसा भी भेज सकते हैं। वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आई बटन में मिल जाएगा कि उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक से बैंक में कैसे रुपया भेजा जाता है किसी दूसरे बैंक में। तो यहाँ पे आपको सभी चीज़ मिल जाता है। ऊपर में आपका अकाउंट शो हो रहा होगा कितना बैलेंस है और नीचे में आपको सारा हिस्ट्री आपको दिखा देता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप comment में पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।